हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस video में मैं एक मेल हेल्थ कंडीशन के बारे में डिस्कस करने वाला हूं और ये समस्या है phimosis. Phimosis की वजह से एक पुरुषों की प्यूपिस्ट या फिर फोर स्किन टाइट हो जाती है और ड्यूरिंग सेक्स वो पीछे की तरफ मूव नहीं हो पाती, यानी कि उनका फोर स्किन नहीं खुलता है और इसकी वजह से उनको ड्यूरिंग सेक्स काफी दर्द महसूस होता है। पुरुषों में अर्ली एजुकुलेशन की समस्या भी देखी गई है और फोर स्किन नहीं खुलने की वजह से उनके पेनिस की ग्लांस में स्मेग्मा यानी कि सफेदी जमा होने लगती है और इसकी वजह से भी कई तरीके के फंगल इन्फेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो आइए इस video में हम जानेंगे कि phimosis क्या होती है और कैसे आप इस समस्या से पूरी तरीके से छुटकारा पा सकते हैं, वो भी बिना किसी सर्जरी के। दोस्तों, phimosis क्या होती है, इस समस्या को समझने के लिए आपको पुरुषों के नॉर्मल कंडीशन को समझना होगा। यानी कि नॉर्मल कंडीशन में जब एक पुरुष का फोर स्किन पीछे की तरफ स्ट्रेच किया जाता है या फिर ड्यूरिंग सेक्स भी वो पीछे की तरफ खुलती है, लेकिन जो लोग phimosis से ग्रसित होते हैं उनका फोर स्किन इतना टाइट होता है, यानी कि फोर स्किन में फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती है और इसकी वजह से उनका फोर स्किन नहीं खुलता है, यानी कि ग्लांस पूरी तरीके से कवर होता है। नहीं खुलने की वजह से सेक्सुअल इंटरकोर्स के दौरान उनको तेज दर्द होता है और इस दर्द की वजह से उनमें अर्ली एजुकुलेशन यानी कि जल्दी वो स्खलित हो जाते हैं। phimosis की वजह से पुरुषों की ग्लांस में सफेदी जमा होने लगती है, इसे मेडिकल टर्म में स्मैग्मा बोला जाता है और इसकी वजह से भी कई तरीके के फंगल इन्फेक्शन, बैलेनाइटिस या फिर एसटीडीज होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अगर phimosis के कारण की बात की जाए तो ज्यादातर लोगों में ये बाय बर्थ ही होता है, क्योंकि जब उनके पेरेंट्स फोर स्किन को खोलकर ग्लांस की सफाई नहीं करते हैं तो धीरे-धीरे उनकी फोर स्किन की इलास्टिसिटी खत्म होने लगती है। काफी सारे लोगों में लड़कों के जन्म के वक्त ही उनके प्यूपिस्ट में कट्स लगा दिया जाता है, लेकिन जिन लोगों में ये कट्स नहीं लगाई जाती है इसकी वजह से भी उन लोगों में phimosis की समस्या देखने को मिल सकती है। इसके अलावा कुछ बीमारियों की वजह से भी बढ़ते उम्र के साथ phimosis की समस्या हो सकती है, जैसे कि अगर आप डायबिटीज के शिकार हैं, हाई बीपी की समस्या है या फिर कोई इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड बीमारी से ग्रसित हैं तो आपकी फोर स्किन की इलास्टिसिटी खत्म होने लगती है। तो आइए अब हम phimosis के इलाज यानी कि ट्रीटमेंट के बारे में भी जान लेते हैं। और जब इस समस्या को लेकर आप किसी भी एलोपैथिक डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो आपको circumcision कराने की सलाह देते हैं और circumcision एक सर्जिकल प्रोसेस होता है जिसमें आपके फोर स्किन को काटकर हटा दिया जाता है। लेकिन मैं आपको बताऊं कि बिना circumcision किए भी आप इस समस्या से पूरी तरीके से छुटकारा पा सकते हैं, क्योंकि circumcision कराने के बाद काफी सारे पुरुषों में दूसरे हेल्थ इश्यूज भी देखने को मिले हैं। तो ये तो बिल्कुल भी ट्रीटमेंट नहीं हुआ कि एक बीमारी को ठीक करने के लिए आप कोई नई बीमारी लेकर चले आए। और काफी सारे सर्कमसाइज्ड पेशेंट में हमने देखा है कि उनके ग्लांस में रैशेज, ग्लांस में सेंसिटिविटी काफी तेज हो जाना और इसकी वजह से उनमें अर्ली एजुकुलेशन की समस्या बढ़ जाती है। इसके अलावा काफी सारे सर्कमसाइज्ड पेशेंट में पीपीपी यानी कि पियरली पेनाइल पेपिल्स की समस्या बढ़ जाती है। तो आइए अब हम जान लेते हैं कि बिना किसी सर्जिकल प्रोसेस यानी कि circumcision के आप पेनिस की ग्लांस की फ्लेक्सिबिलिटी कैसे बढ़ा सकते हैं। और यहाँ पर मैं आपको ये बात क्लियर कर दूं कि ऐसी कोई भी मेडिसिन नहीं होती है जो आपकी किसी भी बॉडी पार्ट के स्किन की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ा दे। इसके लिए आपको डेली खुद ही प्रैक्टिस करनी होती है और फिर महज 15 से 20 दिनों में ही आपकी फोर स्किन की फ्लेक्सिबिलिटी इतनी बढ़ जाती है कि आप ग्लांस को पूरी तरीके से खोल सकते हैं और अपनी फोर स्किन को पीछे की तरफ स्ट्रेच भी कर सकते हैं। और इसके लिए दो चीजों की जरूरत होती है। उसमें पहला है पेनाइल इनलार्जमेंट वैक्यूम पंप और दूसरा होता है ऑलिव ऑयल, क्योंकि ऑलिव ऑयल स्किन में फंगल इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए, स्किन को सॉफ्ट करके इसकी फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाने के लिए इफेक्टिव होती है। और पेनाइल इनलार्जमेंट वैक्यूम पंप एक ऐसा डिवाइस होता है जिसको पंपिंग करने से इसमें निगेटिव प्रेशर क्रिएट होता है और ये आपके पेनिस की फोर स्किन को पीछे की तरफ स्ट्रेच करने लगता है। हालांकि शुरू के 2-4 दिन आपको हल्की दर्द या चुभन महसूस हो सकती है, इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि एक ही दिन में एक्स्ट्रा एफर्ट लगाने की कोशिश ना करें। आप अपने ग्लांस और फोर स्किन में ऑलिव ऑयल डालकर इस penile pump में पेनिस इंसर्ट करके धीरे-धीरे पंपिंग कर सकते हैं। इससे आपकी पेनिस की फोर स्किन पीछे की तरफ स्ट्रेच होती है क्योंकि इसमें निगेटिव प्रेशर जनरेट होता है। और एयर प्रेशर की वजह से जब ये एक्सरसाइज आप डेली महज 2 से 2.5 मिनट तक करते हैं तो आपके फोर स्किन की इलास्टिसिटी धीरे-धीरे बढ़ने लगती है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको एक बार फिर से बता दूं कि एक ही दिन में एक्स्ट्रा एफर्ट लगाकर फोर स्किन को खोलने की कोशिश बिल्कुल ना करें, क्योंकि जब फोर स्किन में इलास्टिसिटी नहीं होगी और जबरदस्ती अगर आप इसको खोलेंगे तो ये ग्लांस के पीछे वाले हिस्से में जाकर फंस सकती है और इस प्रॉब्लम को पाराफिमोसिस बोलते हैं। इसलिए आप डेली 1.5, 2 या 2.5 मिनट तक ही इस पंप से प्रैक्टिस करें और डेली जब आप ऐसा करेंगे तो आप देखेंगे कि महज 8 से 10 दिनों में ही आपकी फोर स्किन काफी हद तक पीछे की तरफ खुलने लगी है। और रेगुलर ऐसा करने से महज 15 से 20 दिनों में ही आपकी फोर स्किन पूरी तरीके से पीछे की तरफ खुलने लगती है। वैसे तो ये पेनाइल इनलार्जमेंट वैक्यूम पंप आपको किसी भी अच्छे थेरेपी स्टोर पे मिल जाता है, लेकिन अगर मिलने में परेशानी हो तो इसके ऑनलाइन परचेज करने का लिंक मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में और वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में पिन करके डाल दे रहा हूं। वहां से भी आप इस पंप को चेक कर सकते हैं या फिर ऑनलाइन ऑर्डर करके मंगवा सकते हैं। मन में कोई और डाउट्स हो, कोई और हेल्थ इशू हो तो आप हमें इंस्टाग्राम पे मैसेजेज कर सकते हैं और अपनी समस्या हमसे शेयर कर सकते हैं। ऐसे ही और अधिक हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन पे भी प्रेस कर लें।